और सर, वैश्विक अगर हम परिदृश्य को देखें तो लोग आपस में भिड़े हुए हैं, रशिया यूक्रेन का आप जिक्र कर ही रहे हैं, अब ये इजराइल लेबनान के बीच में भी हंगामा हो गया है लगातार। जिस तरीके से हम जो दृश्य आ रहे हैं, खबरें आ रही हैं, क्या स्थिति कितनी चिंताजनक है और कारण क्या है इस स्थिति के?
नीरज जी, आपको देखिए, आप वैश्विक बात कर रहे हैं तो आप देखिए यहाँ तो है ही है।
जी।
नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया देखिए क्या हो रहा है। North Korea South Korea Japan, North Korea ने यहाँ तक बोल दिया कि परमाणु परमाणु युद्ध के लिए वो तैयार है, कभी भी कि जो एक्शंस हो रहे हैं उससे ये इसकी ज़रूरत पड़ सकती है।
जी। जी। जी।
चीन का आप देख ही रहे हैं क्या सोच विचार है, किस तरह से चीन चल रहा है।
जी। जी।
मिडिल ईस्ट में आप देख ही रहे हैं क्या हो रहा है।
जी।
उससे पहले आप सीरिया टर्की आइए, मिडिल ईस्ट में चीज़ें अलग हो रही हैं।
जी। जी।
और अभी चीन ने यूएई और इसको अपना ईरान को एक साथ किया है। ईरान और इजराइल का पहले से ही और वही छत्तीस का आंकड़ा जो इजराइल तो ईरान इजराइल तो कई बार कह चुका है कि निर्माण के कि ईरान के जो इतने परमाणु वो है नष्ट कर देगा वो।
जी। जी।
तो ये सब चीज़ें चलती आ रही हैं। और जहाँ तक अभी जिस चीज़ की आपने बात की, इजराइल लेबनान या इजराइल आप हमास का लीजिए, हमास लेबनान से है और हिजबुल्लाह ईरान के, ईरान समर्थित है।
जी जी। जी।
दोनों ग्रुप हैं जिनसे कि इजराइल की की दुश्मनी है।
हाँ जी जी। जी।
और ये आज से नहीं है, आज देखा जाए तो तकरीबन मैं ये कहूँगा कि वो पचहत्तरवां अपना जुबली मना रहे हैं, क्योंकि इतने साल से इनका चल रहा है, 1970 के आसपास से उनका मतलब या वो पहले से चल रहा है।
जी। जी। जी।
आपस की लड़ाइयाँ इतनी हुई इनके आपस में। इजराइल के जो दो तीन चीज़ें हमें लेके चलना पड़ेगा। इजराइल मिलिटरली बिल्कुल साउंड है।
जी।
इजराइल की जो इंटेलिजेंस है, मोसाद नोन है, उनको पता लगता है कि ईरान से या कहीं से हथियार आ रहे हैं सप्लाई करने के लिए हिजबुल्लाह को या हमास को, पहुंचने से पहले उनको वो नष्ट कर देते हैं।
जी। जी।
तो एक कैपेबिलिटी, और सबसे बड़ी कैपेबिलिटी जो इजराइल की है उनके लोग हैं।
जी।
वहाँ हर एक आदमी ट्रेंड है, हर एक आदमी फौजी है, हर एक आदमी कभी भी खड़ा हो जाता है देश के लिए। आपको पता है, सबसे पहले जाइए याम किप्पुर वॉर में कि इनके फौजी जो है बीचेज पर थे और लड़ाई उन्होंने आठ घंटे में मोबिलाइज करके और अटैक उसके बाद लॉन्च कर दिया।
जी।
सारे के सारे एक बाइक वापस आए, क्योंकि सारे अरब के सारे चैनल्स दिखा रहे थे कि ये तो कोई है ही नहीं, कोई मोबिलाइजेशन नहीं है, कोई कहीं नहीं है।
जी।
और जो ही टाइम हुआ इन्होंने कितनी बड़ी सरप्राइज दी इजिप्ट और बाकी सबको, अरब वर्ल्ड को।
जी।
तो ये चीज़ है इजराइल के अंदर। दूसरी चीज़ जो अभी चीज़ फ्लेयरअप हुई है कल परसों से, तीन दिन से जो चला है, अल-अक्सा जो मस्जिद है, ये मस्जिद जो है तीसरी सबसे पवित्र मस्जिद मानी जाती है इस्लाम धर्म में।
जी। जी।
मक्का मदीना एक और जो इधर वाली है, ईरान वाली है, जो सो लेकर के तीसरी ये है जो कि बहुत ही पवित्र मानी जाती है।
जी।
और इसी में यहूदियों का भी, इनका भी एक मंदिर है, एक पहाड़ी है छोटी सी, जिसको कि वो अपने लिए उनको मानते हैं कि उनका, और वहाँ पूजा करते हैं, वहाँ पर वो जाते रहते हैं। साल में I think एक बार वो करते हैं, एक हफ्ते की पूरी पूजा होती है काफ़ी उनकी।
जी।
और इस मंदिर में भी, जो इस मस्जिद में भी सभी अलाउड नहीं है, सभी को आने की इजाज़त नहीं है मतलब चेक करके ही लोग जाते हैं।
जी।
जो फ्लेयरअप हुआ उस इस वजह इनके जो इजराइल के पुलिसमैन थे वो गए वहाँ पर और उन्होंने लोगों को डिस्टर्ब किया। जब रमज़ान का महीना चल रहा है, वहाँ जो भी इबादत चल रही होगी इनकी, उसमें वीडियो जो आए हैं उसमें हमने देखा है कि मारपीट होते हुए को पकड़ करके ले जाते हुए, और उनका कहना यह था कि वहाँ कुछ लड़के पहुँचे हैं जो लोग की वहाँ बम वगैरह लेके गए हुए हैं, हथियार लेके गए हुए हैं, जो कि नहीं होना चाहिए और उनको उन्होंने जाके देखा कि ये हैं, मिले हैं।
जी।
तो अब ये थोड़ी सी अलग सी चीज़ है कि अगर रिस्ट्रिक्टेड है एंट्री तो कैसे ये लोग लेकर के ये सब चीज़ आ गए जो भी जो भी वहाँ पर हैं।
जी। जी।
लेकिन फ्लेयर अप वहाँ से हुआ और <clears throat> उसके बाद फैलाया गया कि ये जो है पूरे इस्लाम धर्म को जो इन्होंने आ, का उसकी आ, जो बेइज्जती की है इस तरह करके इन्होंने, तो उस पर ये बात शुरू हुई। और दो दिन तो ये चलता रहा। अभी भी आज भी उस मस्जिद में इनका इजरायली फोर्सेस का अपना एक्शन चलता रहा। लेकिन रात में जो है लेबनान की तरफ से, साउथ लेबनान से चौंतीस करीब रॉकेट फायर किए गए जो कि अंदेशा नहीं था इनको वो करने के लिए।
जी।
और जब ये गिरे तो इन्होंने काफ़ी रॉकेट तो डिस्ट्रॉय कर दिए। आयरन डोम जो इसका कहते हैं कि दुनिया में इससे बड़ा कोई आ, सेफ्टी कवच नहीं है, सुरक्षा कवच, क्योंकि उसके अंदर से कोई मिसाइल या कोई रॉकेट आ नहीं सकता जो लो लेवल वाले हैं।
जी।
हालांकि कहते हैं कि 90 परसेंट एक्यूरेसी है, 100 अगर फायर किए जाएं तो सिर्फ मैक्सिमम 10 आ सकते हैं। हालांकि 34 में से चार आ गए तो ज़्यादा वो है कि चार कैसे गिर गए, और चार गिरे हैं इनके यहाँ, उनका डैमेज इन्होंने दिखाया भी है कि चार एक्चुअली गिरे हैं, तीस को इन्होंने नष्ट कर दिया।
जी। जी। जी।
तो वो एक आयरन डोम का इनको भी सोचना पड़ेगा कि और इम्प्रूव करें अपना।
जी।
अब लेबनान ने तो पहले बोला कि ये हमें भी नहीं पता, हमने तो किया नहीं है, हमारी आर्मी ने किया नहीं है, तो आ, हम चेक करेंगे, देखेंगे सदर्न पोर्शन से गया है और कहाँ से गया है।
जी।
हालांकि सबको पता है कि हमास का बेस वहाँ पर है, हमास ने फायर किया और उन्होंने कहा कि अगर जहाँ से भी हम उसको वहाँ से हटाएंगे और निकालेंगे।
जी।
तो एक चीज़ तो ये रही। दूसरी बात ये भी आई कि बाद में फिर अटैक हुए जो हिजबुल्लाह से भी अटैक्स आए, तो इसराइल ने इसके लिए दोनों को, लेबनान और ईरान दोनों को ब्लेम किया है इसमें, और इजरायली एयरफोर्स भी एक्शन में आ गई है, उन्होंने बाकी फायरिंग भी की है। अमेरिका ने भी ये बोला है, I think Germany में ने भी ये बोला है कि इजराइल को पूरा हक है आत्मरक्षा का, तो ये सपोर्ट में उनके आए हैं।
जी।
इजराइल ने क्लियर अल्टीमेटम दे दिया है कि हम तो बदला लेंगे, और ये भी बोला है कि ईरान को हम नष्ट करने के लिए हम हम इजरायली एयरफोर्स ने बोला है कि हम तैयार हैं।
जी।
तो अगर इजराइल बोल रहा है तो सिर्फ इजराइल अकेले तो नहीं बोल रहा है, तो मुझे पूरा मैं कह सकता हूँ कि भाई अमेरिका का चूँकि हाथ है तो वो पूरा कर रहा है, लेकिन इजराइल सक्षम भी ऐसा नहीं कि नहीं है।
बिल्कुल। जी।
ईरान के साथ आप देखिए आज की तारीख में चीन है, रूस भी है।
जी।
पुतिन और उनकी मीटिंग हुई थी दो महीने पहले, पुतिन, वो आपको पता ही है कि पुतिन गए थे तीन महीने पहले वहाँ, और वहाँ पर सुरक्षा और इसकी भी बात हुई थी।
जी जी।
ये भी माना जा रहा था कि चीन और रूस के आने के साथ ईरान अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम जो कि अमेरिका के प्रेशर में रुका हुआ था उसको आगे बढ़ाएगा।
जी।
तो अगर वो न्यूक्लियर बन गया फिर तो बहुत मुश्किल हो जाएगा पूरे इलाके में। इसलिए इजराइल पहले से ही चाहता है कि उनको जो जितने भी ये जगह हैं जहाँ की ये परमाणु हथियार बन सकते हैं या रिप्रोसेसिंग कर रहे हैं उसको डिस्ट्रॉय करने के लिए।
जी।
तो ये चीज़ जो है इजराइल और ईरान का बहुत पुराना है। अब इस्लामिक ओआईसी की मीटिंग भी बुलाई जा रही है इसके बारे में। कितना फ़र्क पड़ता है मुझे नहीं लगता वहाँ होता क्या है एक्चुअली, मिलेंगे सब और निंदा करेंगे, बात करेंगे, उसके अलावा और कुछ तो होना नहीं है।
जी।
क्योंकि कोई अरब कंट्री आज की देश में, आज की हालत नहीं है किसी भी अरब देश का कि वो इजराइल के साथ लड़ाई कर सके।
जी।
तो ये चीज़ सामने है, लेकिन एक फ्लैश पॉइंट तो ये हमेशा रहा है, ये लड़ाई नहीं है, इनका कॉन्फ्लिक्ट मैं कहूँगा आज से नहीं, ये तो चला ही आ रहा है शुरू हर साल आप देखते हैं कुछ ना कुछ रॉकेट आते जाते हैं, लेकिन ये फ्लैश पॉइंट है और कब ये फ्लैश पॉइंट बड़ा रूप ले लेगा ये कहा नहीं जा सकता।
जी। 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 बिल्कुल।
तो ये बिल्कुल सुलगती आग है जो कि जैसे हम यूक्रेन का भी कह रहे हैं कि कब न्यूक्लियर रूप ले ले, कहा नहीं जा सकता।
जी। जी।
लेकिन ऐसे अगर सुलगते हुए जगह ज़्यादा रहेंगे तो कब तब्दील हो जाएगा ये विनाश में कहा नहीं जा सकता।
कहा नहीं जा सकता, बिल्कुल। और दुनिया यही उम्मीद कर रही है कि जो भी वैश्विक अशांति है वो उससे निकले, क्योंकि अभी हम पूरे विश्व ने महामारी का दौर भी देखा है।
बिल्कुल, और ये देखिए, ये जितने भी लीडर्स हैं, चाहे वो ओआईसी के हैं, चाहे वो रशिया, चीन, अमेरिका, जितने भी हैं, ये सबकी जिम्मेवारी बनती है कि चलिए आप एक जगह यूक्रेन में कोशिश कर रहे हैं, रोक नहीं पाए तो कम से कम यहाँ तो जहाँ पर इतना ज़्यादा नहीं है उसको तो कम से कम सबको मिल करके रोकना चाहिए कि ये सिचुएशन नहीं आए।
जी। जी। शुरू नहीं हो पाए। जी। जी, बिल्कुल।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।